नमस्कार साथियों, चार साल बाद VACANCY निकाली है। ऊँट के मुंह में जीरा के बराबर ये VACANCY आई है, क्योंकि वादा किया जा रहा था कि 4000 प्लस VACANCY आएगी, 5000 प्लस VACANCY आएगी, 10000 प्लस VACANCY आएगी, लेकिन ESIC ने आखिरकार यहाँ पर ये बात सिद्ध कर दी है कि ऊँट के मुंह में जीरा के बराबर VACANCY निकाली है। 1930 पदों पर VACANCY निकाली गई है। हालांकि ESIC के पास इतना सामर्थ्य नहीं बचा है कि वो एग्ज़ाम कंडक्ट करवा सके। इसकी जिम्मेदारी भी उसने UPSC के कंधों पर डाल दी है। तो यहाँ पर देखिए, जब भी UPSC का नाम आता है तो सबसे जो बड़ी बात निकल के आती है वो आती है आपकी क्लैरिटी। यहाँ पर आपकी बहुत सी चीज़ें अब चेंजेस होने वाली हैं। देखिए, ज़्यादा बड़ा चेंजेस तो नहीं होगा, लेकिन हमें लगता है कि एग्ज़ाम पैटर्न को लेके बिल्कुल थोड़ा सा चेंजेस यहाँ पर होने वाला है। इसके अलावा जो टाइम पीरियड है VACANCY का NOTIFICATION रिलीज करना और एग्ज़ाम डेट कंडक्ट करवाने के बाद आपको ज्वाइनिंग देना, वो बहुत ही कम हो जाएगा, क्योंकि UPSC हर चीज़ फास्ट तरीके से करती है। इसके अलावा अगर यही काम अगर ESIC करवाती तो मे बी कि लंबा टाइम लेती, लेकिन हमें लगता है कि इसका एग्ज़ाम देखिए आप मार्च में आपके फॉर्म फिलअप हो जाएंगे। सेवन्थ ऑफ मार्च से आपके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं। एप्लीकेशन फॉर्म कैसे भरना है उसका हम आपको जीरो से लेके प्रिंट तक सारा जो डिटेल का वीडियो है वो हमारे YouTube channel brand of nursing पे अपलोड करेंगे। इसके अलावा इस VACANCY की दूसरी जो सबसे बड़ी अपडेट है, आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी भी बोल सकते हैं, वो ये है साथियों कि ये जो ESIC की VACANCY आ रही है वो विदाउट 80-20 रिजर्वेशन आ रही है। एक तरफ जहां पर 80-20 रिजर्वेशन का जादू सब जगह छाया हुआ है, वहीं ESIC के द्वारा इसको लागू नहीं किया गया है। तो ये एक बड़ी अपॉर्चुनिटी या गोल्डन अपॉर्चुनिटी आप बोल सकते हैं, क्योंकि इक्वल चांस रहेगा, चाहे आप मेल कैंडिडेट हैं चाहे आप फीमेल कैंडिडेट हैं, इक्वल अपॉर्चुनिटी है दोनों के पास, 80-20 रिजर्वेशन नहीं है इसलिए। दूसरी अपडेट आपको बता दें कि दो वीक के बाद, मतलब नेक्स्ट टू वीक के बाद यहाँ पर आचार संहिता लगनी है, क्योंकि 2024 में लोकसभा चुनाव है। तो उससे पहले कई इंस्टीट्यूट हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के जो NURSING OFFICER की VACANCY निकाल सकते हैं। तो एक बड़ी अपॉर्चुनिटी ये भी हो सकती है कि अब नई VACANCY और आने वाली है। नॉर्सेट, अगर आप एम्स में NURSING OFFICER का सपना देख रहे हैं बनने का, तो नॉर्सेट आ चुका है, आप उसके फॉर्म भर सकते हैं। DSSB की VACANCY आ चुकी है, उसका फॉर्म भर सकते हैं। ESIC की आ चुकी है, इसमें भी फॉर्म भर सकते हैं। तो अब देखिए, जो सेंट्रल गवर्नमेंट की जो वैकेंसियाँ हैं वो कंटिन्यू आ रही हैं, तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर टोटल जो VACANCY है उसका क्लासिफिकेशन आप देख सकते हैं। एग्जाम पैटर्न में क्या-क्या चेंजेस होगा, फुल जो NOTIFICATION है साथियों वो आपको सिक्स्थ या सेवन्थ मार्च को देखने को मिल जाएगा। उसका पहला अपडेट आपको brand of nursing YouTube channel से मिलने वाला है। यहाँ पर एज लिमिट की अगर बात करें तो आपको यहाँ पर थर्टी ईयर दिए गए हैं जनरल EWS के लिए। इसके अलावा थर्टी थ्री ईयर दिए गए हैं OBC के लिए, thirty five year SC ST को और forty year PWBD candidate को दिए गए हैं।
लेवल आपका सेवन्थ रखा गया है, सेवन्थ पे मैट्रिक्स में आप जॉब करने वाले हैं, वही जो इज इक्वल टू एम से होता है। सेवन डे आपको यहाँ पर अगर आप फॉर्म भरने में कोई गलती हो जाती है तो उसको सही करने में आपको मिलने वाला है। इसके अलावा सारी जो बातें हैं साथियों आपको बताए जाएंगे डिटेल बाय डिटेल। नोटिफिकेशन आएगा, वीडियो हम बना देंगे, अपडेट आपको कर देंगे। लेकिन यहाँ पर पहले एक बार जब ये नोटिफिकेशन आया था तो ऐसा लगा था कि ये फेक हो सकता है, लेकिन ये फेक नहीं है, ये ओरिजिनल है। न्यूज़पेपर जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर आता है उसमें ये आ चुका है एडवर्टाइजमेंट, तो वहाँ पर आप ये देख सकते हैं। अगर आपके पास न्यूज़पेपर का एक्सेस है तो आप देख सकते हैं, वरना ये पीडीएफ हम हमारे टेलीग्राम चैनल पे आपको प्रोवाइड करवा देंगे, वहाँ से आप ये एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर देख सकते हैं। इसके अलावा वीडियो को शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, हमारे साथ जुड़े रहिए ताकि अपडेट आपको मिलती रहे। धन्यवाद साथियों।